अध्याय चार यह है कि तुम पवित्र बनू अर्थात विहभिचार से बचे रहो और तुम मेंसे हर एक पवित्रता और आदर के साथ अपने पात्र को प्राप्त करना जाने और ये काम अभिलाशा से नहीं और ना अन्य जातियों की नाई जो परमेश्वर को नहीं जानती कि इस बात में अगे और ना उस पर ताओं चलाए क्योंकि प्रभू इन सब बातों का पल्टा लेने वाला है जैसा कि हमने पहले तुम से कहा और चिताया भी था क्योंकि परमेश्वर ने हमें अशुद्ध होने के लिए नहीं परंतु पवित्र होने के लिए बोलाया है इस कारण जो तु कुछ जानता है जो अपना पवित्र आत्मा तुम्हें देता है किन्तु भाईचारे की प्रीति के विशय में ये आवश्चक नहीं कि मैं तुम्हारे पास कुछ लिखूं क्यूंकि आपस में प्रेम रखना तुमने आप ही परमेश्वर से सीखा है और सारे मकी दुनिया के स सब भाईयों के साथ ऐसा करते भी हो हे भाईयों हम तुम्हें समझाते हैं कि और भी बढ़ते जाओ और जैसी हमने तुम्हें आक्या थी वैसे ही चुपचाप रहने और अपना अपना काम काज करने और अपने अपने हाथों से कमाने का प्रयत्म करो कि बाहरवानों के साथ सभ्यता से बरताव करो और तुम्हें किसी वस्तु की खटी ना हो हे भाईयो हम नहीं चाहते कि तुम उनके विशे में जो सोते हैं अज्ञान रहो ऐसा नहो कि तुम औरों की नाई शोक करो जिन्हें आशा नहीं क्योंकि यदि हम प्रतीती करते हैं कि यीशु मरा और जी भी उठा तो वैसे ही परमिश्वर उन्हें भी जो यीशु में सो गए हैं उसी के साथ ले आएगा क्योंकि हम प्रभु के वचन के अनुसार तुम से ये कहते हैं कि हम जो जीवित हैं और प्रभु के आने तक बचे रहेंगे तो सोय हुऊं से कभी आगे न बढ़ेंगे क्योंकि प्रभु आप ही स्वर्ग से उतरेगा उस समय ललकार और प्रधान दूत का शब्द सुनाई देगा और परमेश्वर की तुरही फूंकी जाएगी और जो मसीह में मरे हैं वे पहले जी उठेंगे तब हम जो जीवित और बचे रहेंगे उनके साथ बादलों पर उठा लिये जाएंगे कि हवा में प्रभु से मिले और इस रीति से हम सदा प्रभु के साथ रहेंगे सो इन बातों से एक दूसरे को शांती दिया करो